आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत हैं आज के इस वीडियो में हम वेक्टर एनलाइस से जुड़ा हुए एक टॉपिक जो है गौस्ट डाइबर्जेंस थेरोम पर बेस्ट इस सीरीज करने जा रहे हैं तो इस टॉपिक पर बेस्ट एक क्वेशन आपका एक्जाम में जरूरा आता है ठीक है अगर आप यसी फरस्ट एर के स्टूड़न है तो तो चली प्रॉब्लम डिसक्स करें प्रॉब्लम क्या गएती हैं एवेलिवेंट इंटिकेशन एस एस मिन सर्फेस इंटिकेशन एफ डॉट एंडियस विए जो हमार एफ है वह है फोर एक्स वाई आई प्लस जैड़ वाई जी माइनस एक्स एट की एंड जो हमार एश है इस दस सर्फिस ऑफ तो क्यूप बाउंड़ बाउंड बाइड प्लेंस जो हैं वह एक्स इसको जीडों से लेका टू तक वाइस को जीडों से लेकर टू तक और जैडिस को जीडों से लेकर टू तक यह मारीजन दे रखाए इस रिजन के अंदर हमें यह फाइंड करना है इसका इंडिशन सर्फिस इंडिशन तो इसके लिए हमें क्या निगालने एफ टोट एन यानिकी सीदा सीदा अनुमान लग गया कि तो तो यह में गॉस्ट आइब जस्ट एरम का पालन करना है वो क्या होता है इंडिशन एस डॉट एंडियस इसकूस्ट किया होता है इंडिशन वी फोल्यम इंडिशन डाइवर्जन भी डी अच्छा इस कोश्चन में वी की प्लेस्पर में क्या रखा रखा है वह एफ ते जर्पेसा है तो डल इनकॉस्ट क्या ओता है विल्टा गाम अल कॉन्भ कॉत कर ली एकिशन आई प्लस कर ली ऐवर कर ली ऊवर कर ली सेट की एंटू में एफ क्या है डॉट्ट प्रडुक्ट है 4xy i plus yz k minus xz k sorry, यहां पर आपका क्या अदा मैंने कुछ गलवर कर दिया है sorry, yz यहां पर आपका yz j था ठीक है अब चान्ते dot product में क्या होदा है i का i के साथ होदा है तो यानिकि कर ली और कर ली x 4xy plus कर ली और कर ली y यहां से जागा, minus k xz आजाएगा अब इसका derivative करेंगे आपका x के शापश करना है तो y constant होजाएगा x का 1 इसे परकाब y का करेंगे तो z आजाएगा और यहां से z के शापश करेंगे तो सिर्फ minus x बच जाएगा यानिकि जो हमारा divergence f होगा वो आएगा 4y plus z minus k x लेकिन हमें निगालना है f dot n ds और वो किसके बराबर होता है integration v volume integration divergence f dv अब values put करेंगे divergence f की value हमने रग दी 4y plus z minus x और dv क्या होता है dx dy dz और volume integration का मतलब क्या होता है तीन बर integration x y z के साब इक्स अब हम limit भी ले दे रहे है 0 से 2 y का 0 से 2 और z का भी 0 से 2 given दे रखा है और ये है dx dy dz तो सबसे वहला integration करना है z के साब इक्स z के साब इक्स जब हम integration करेंगे तो बाकी सारे constant हो जाएंगे तो 4y बाहरा जाएगा z इसका जाएगा z square by 2 यहां से x बाहर और z इंडिशन करना आपको आता ही होगा यह differential calculus वाला मैं आपने सीखा होगा इंडिशन करना integral calculus में तो यहां से dx dy फिर क्या होगा अपर लिम्ट मैंस लोर लिम्ट रखेंगे solve करेंगे तो आपको मिल जाएगा 8y plus 2y minus 2x यहां पर dx dy आपको किसके respect में y के respect में तो य के respect में तो बाकी सारे constant हो जाएगे तो यहां से आजाएगा y square upon 2 होगा 2 से cut के 4y 4y square यहां से 2y आजाएगा और यहां से 2xy फिर से अब upper limit minus lower limit रखेंगे यह दे की मनें रख दिया lower तो आप रखेंगे यहां यह दे नहीं सिर्फ अपर से ही बात बन जाएगे फिर यह उसको आप जब solve करेंगे तो यहां से 16 और 4 20 आजाएगा और यहां से minus 4x अब x के शापिश करना है तो 20 का 20x हो जाएगा और 4x का 2x रखेंगा indication फिर upper limit minus lower limit रखेंगे आपको आंसर क्या मिल जाएगा 32 तो आयो यह कोशिन आपको समझ में जरूर आया होगा अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें हमारे चैनल पर नहीं है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें आने वाले वीडियो बे आपको इसके सब्सक्राइब और बढ़ते मिलेंगे तो हमसे जोले रहने के लिए प्लीज नोटिफिक्शन बेल को जरूर दबाले थैंक यू